आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ dal pithi की रेसिपी। हर एक स्टेट में इसे अलग-अलग तरीक़ों से बनाया जाता है, अलग-अलग नामों से इसे जाना जाता है। कई जगहों पे इसे दाल ढोकली कहते हैं तो कई जगहों पे इसे dal ki dulhan कहते हैं। हमारे इधर ना इसे dal pithi के नाम से जाना जाता है। बनाने का तरीका बिल्कुल ही अलग है। इसे ना सर्दियों के मौसम में स्पेशली बनाया जाता है। खाने में ये बहुत ही टेस्टी लगती है। सबसे बड़ी बात तो ये बहुत ही हेल्दी रेसिपी है। एक बार आप इस तरीके से ज़रूर बना करके ट्राई कर सकते हैं। तो चलिए बिना देरी करते हुए हम इस सुपर टेस्टी हेल्दी dal pithi की रेसिपी को शुरू करते हैं। dal ki dulhan या dal pithi बनाने के लिए यहाँ पे मैंने आधी कप अरहर की दाल ले ली है। अब इसे एक बाउल में डाल देंगे। इसमें हम पानी डाल करके दो से तीन बार अच्छी तरीके से धो करके ले लेंगे। और ये देखिए हमने दाल को अच्छी तरीके से धो करके ले लिया है। अब यहाँ पे हमने एक प्रेशर कुकर लिया है। इसमें हम सारे दाल को ना डाल देंगे। उसके बाद हम इसमें ढाई कप पानी डाल देंगे। ये मैंने एक कप डाला और ये दूसरा। उसके बाद यहाँ पे हमने आधी कप और डाल दिया है। टोटल हमने इसमें ढाई कप पानी का इस्तेमाल किया है। आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, स्वाद अनुसार हमने इसमें नमक डाल दिया है। प्रेशर कुकर का ढक्कन लगा के गैस पे इसे रख देते हैं और इसमें दो सीटी आने देते हैं। चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की ओर। पिट्ठी बनाने के लिए अब हम डो तैयार कर लेते हैं। एक बाउल में यहाँ पे हमने एक कप गेहूं का आटा डाल दिया है, आधी छोटी चम्मच नमक और आधी छोटी चम्मच यहाँ पे हमने हल्दी पाउडर डाल दिया है। थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके इसका डो हम तैयार कर लेंगे। हमें इसका डो ना ज़्यादा सख्त नहीं तैयार करना है, जैसे हम रोटियों के लिए तैयार करते हैं ना, बस उसी तरीके का डो हमें तैयार करके ले लेना है। और ये आप देख सकते हैं हमने डो तैयार कर लिया है। अब हम इसे ढक करके पाँच से सात मिनट रेस्ट पे रहने देते हैं। और ये आप देख सकते हैं कुकर में दो सीटी लग चुकी है। गैस के फ्लेम को ऑफ कर देते हैं और इसे ठंडा होने देते हैं। अब यहाँ पे हमने गैस पे एक पैन रखा है। दो से तीन बड़े चम्मच यहाँ पे हमने सरसों का तेल लिया है।
एक चम्मच यहाँ पे हमने जीरा डाला है। आठ से दस लहसुन की कलियों को हमने बिल्कुल बारीक चॉप करके ले लिया है। एक हरी मिर्च, इसे भी हमने बिल्कुल बारीक काट करके ले लिया है। अब यहाँ पे हमने एक बड़े साइज में प्याज लिया है, जिसे हमने बिल्कुल बारीक काट करके ले लिया है। इसे भी हम तेल में डाल करके चलाते हुए इसे हम भून लेंगे। साथ में यहाँ पे हमने आधी कप फ्रेश मटर लिया है, आधी यहाँ पे हमने फूल गोभी ली है और एक गाजर लिया है। सारी चीज़ों को ना हम इसमें डाल देंगे। टमाटर अभी हम इसमें नहीं डालेंगे। आधी छोटी चम्मच हम इसमें हल्दी पाउडर और आधी छोटी चम्मच नमक डाल देंगे। ध्यान रहे हमने दाल में भी नमक डाला हुआ है और आटे में भी, इसलिए नमक आप अपने हिसाब से डाल लें। अब हम इसे कवर करते हुए दो से तीन मिनट रहने देंगे। दो से तीन मिनट के बाद हमने इसका ढक्कन हटाया, वापस से हम इसे एक बार चला लेंगे। उसके बाद हम इसमें डालेंगे आधी छोटी चम्मच धनिया पाउडर और आधी छोटी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च। चलाते हुए इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। साथ में इसमें डालेंगे आधी छोटी चम्मच गरम मसाला। अब हम इसमें डाल देंगे टमाटर। टमाटर डालने के बाद इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। उसके बाद इसे हम तीन से चार मिनट कवर करेंगे ताकि टमाटर भी ना अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। और ये आप देख सकते हैं तीन से चार मिनट के बाद हमने इसका ढक्कन हटाया, वापस से इसे एक बार चला लिया। साथ में हमने बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल दिया है। सारी चीज़ें हो चुकी है। अब हम इसे साइड करते हैं। अब हम डो को एक बार एक बार इस तरीके से चिकना कर लेंगे। अब हम क्या करेंगे ना, इस तरीके से थोड़ा सा इससे लोई ले लेंगे। हथेलियों के बीच में रखते हुए इसे हम पेड़े का शेप दे देंगे। ये देखिए, उसके बाद हम इसे सूखे आटे में ना डस्ट मिक्स करते हुए इसे हम चकले पे बिल्कुल रोटियों के तरह इसे बिल्कुल बेल लेंगे। ये देखिए, आप इसकी इसे ना बिल्कुल बड़ी सी रोटी बना करके तैयार कर ले। और ये लीजिए, हमने बड़ी सी रोटी बना के तैयार कर ली है। अब यहाँ पे हमने एक ढक्कन लिया है, उसी ढक्कन से ना हमने इस तरीके से काट करके तैयार कर लिया है। ये देखिए, ये आप देख सकते हैं हमने बिल्कुल पूड़ियों की तरह काट करके तैयार कर लिया है। ये देखिए, उसके बाद ये जो एक्स्ट्रा आटा है ना, इसे हम इस तरीके से हटा देंगे। ये देखिए, अब हम क्या करेंगे ना, एक पूड़ी को ले लेंगे। उसके बाद इस तरीके से दोनों साइड से करते हुए इसे हम इस तरीके से चिपका देंगे। ये देखिए, ये ईज़िली ज्वाइंट हो जाएगी। ये देखिए, बहुत ही अच्छी बन के तैयार होगी। जब ये दाल में जाएगी ना तो देखने में ये बहुत ही टेम्पटिंग लगेगी। एक आपको मैं और बना करके दिखा देती हूँ। उसी तरीके से हम दोनों साइड को लेते हुए बीच में इसे हम चिपका देंगे। ये देखिए, और ये आप देख सकते हैं हमने इसे किस तरीके का शेप दिया है। इसी तरीके से हम सारा बना करके तैयार कर लेंगे। और ये लीजिए, हमने इसे बना के तैयार कर लिया है। एक तरीका आपको मैं और बना के बताती हूँ। अगर आपको इस तरीके का नहीं बन पा रहा है तो आप बहुत ही ईज़िली बना करके तैयार कर सकते हैं। इस तरीके से रोल करते हुए बिल्कुल छोटी-छोटी लोई काट करके रख ले। ये देखिए, ये आप देख सकते हैं हमने लोई काट के रख ली है। हथेलियों के बीच में रखते हुए बिल्कुल छोटे-छोटे पेड़े बना लिया और उंगली से इसे हमने दबा दिया है। ये देखिए, इस तरीके से भी आप बना करके तैयार कर सकते हैं। और ये आप देख सकते हैं हमने दोनों तरीके से बना करके तैयार कर लिया है। अब चलते हैं दाल को भी देख लेते हैं। और ये आप देख सकते हैं दाल जो है ना अच्छी तरीके से घुल चुकी है। ये देखिए, अब हम इसमें डालेंगे दो कप पानी। अब हमने जो सब्जियों को भून करके रखी हुई थी ना, उसे हम इस पे डाल देंगे। और ये लीजिए, सारी सब्जियों को हमने डाल दिया है। अब हमने जो dal ki dulhan बना के रखी हुई है ना, dal pithi, इसे अब हम इसमें डाल देंगे। ये देखिए, उसके बाद हम इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे। लो टू मीडियम फ्लेम पे इसमें हम उबाल आने देते हैं और अच्छी तरीके से इसे हम पकने देते हैं। इसे पकने में ना दस से बारह मिनट का समय आपको लग जाएगा, क्योंकि दाल तो पहले से पकी हुई है। जब हमने इसमें dal ki dulhan डाली है ना, dal pithi, तो ये आटा है तो इसे पकने में दस से बारह मिनट का समय लग जाएगा। अगर आपके पास समय ना हो तो आप इसमें dal pithi डाल करके एक सीटी लगा सकते हैं। ये आप देख सकते हैं अच्छे से ये पक चुकी है। इसे आप साइड करते हैं और तड़के की तैयारी हम कर लेते हैं।
गैस पे यहाँ पे हमने एक तड़का पैन रखा है। एक बड़े चम्मच यहाँ पे हमने घी डाल दिया है। साथ में एक चम्मच हमने इसमें जीरा डाला है। दो सूखी लाल मिर्च इसे इसमें डाल दिया है। कुछ सेकंड के लिए इसे हम पकने देते हैं और ये आप देख सकते हैं जीरा और सूखी लाल मिर्च अच्छे से पक चुकी है। अब हम इस तड़के को ना इसमें डाल देंगे और ये आप देख सकते हैं हमने इसमें तड़का डाल दिया है। साथ में यहाँ पे हमने बारीक कटा हुआ हरा धनिया इसमें डाल दिया है। ये देखिए, ये आप देख सकते हैं dal ki dulhan या dal pithi बन के बिल्कुल तैयार है। बहुत ही अच्छी बन के तैयार हुई है। अब चलते हैं सर्व करने की प्रोसेस पे। और ये लीजिए, dal pithi हमारी बन के बिल्कुल तैयार है। एक बार आप इस तरीके से ज़रूर बना करके ट्राई कर सकते हैं। इससे ना ठंड के मौसम में ही बनाया जाता है। ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। एक बार आप मेरे इस तरीके से ज़रूर बनाएं। वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो मेरे वीडियो के नीचे लाइक का बटन है, उसे आप ज़रूर क्लिक करें। ज़्यादा से ज़्यादा आप इस रेसिपी को शेयर करें। चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। बहुत जल्द आपसे मैं मिलती हूँ नई रेसिपी के साथ। Thank you.